सभी लोग thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। cbse class tenth और क्लास ट्वेल्थ के उन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो विद्यार्थी इस बार अपने रिजल्ट से असंतुष्ट थे, असहमत थे, जिनके नंबर ज़्यादा आने चाहिए थे बट टीचर्स की गलती की वजह से उनके नंबर उतने नहीं आ पाए जितना उनके आना चाहिए था। क्योंकि बहुत सारे बच्चों को लगातार मैसेज आ रहे थे कि सर हमने 95 प्लस से ज़्यादा नंबर के क्वेश्चन किए थे और अगर हमारे क्वेश्चन कटते भी तो ज़्यादा ज़्यादा पाँच नंबर कटते, लेकिन एग्ज़ाम जब रिजल्ट आता है तो वहाँ पर देखने में आता है कि हमारे सिक्सटी नंबर हैं, सेवेंटी नंबर है, उससे भी कम नंबर है। तो दोस्तों आप सभी के लिए आखिरी मौका है और कि आप अपने रिजल्ट को सुधार सकते हैं और आपके नंबर हंड्रेड परसेंट बढ़ भी सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे बढ़ सकते हैं वो सारी चीज़ें मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और नंबर जो है दोस्तों सौ प्रतिशत बढ़ेगा, क्योंकि धर्मेंद्र प्रधान जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं और स्वयं भारद्वाज जी जो सभी लोगों का मानना है कि इस बार जो बच्चों की कॉपी चेक की गई वो सही चेक नहीं की गई है, क्योंकि इसमें बहुत सारी त्रुटियां हैं। जिन छात्रों ने इस तरह की कंप्लेन की उस पर कार्रवाई की जा रही है। साथ ही साथ वो टीचर जिन्होंने बच्चों को कॉपी करने में गलतियां की उनके ऊपर भी कार्रवाई की जा रही है। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि आप अपने नंबर को कैसे बढ़ा सकते हैं और उसको लेकर आपके पास क्या-क्या प्रक्रिया है। जैसे आप सभी को पता है कि आप अपने मार्क्स का जो रिवैल्यूएशन है उसको आज लास्ट डेट आज अप्लाई कर सकते हैं, उसके माध्यम से आप अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। और कंफर्म दोस्तों अगर नंबर बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि इस बार बहुत एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं जो सही, मतलब जिसे कहते हैं ना कि out of hundred out of hundred number लाओ, सौ में से सौ नंबर लाए हो। तो इसको लेकर बहुत ज़्यादा माथापच्ची भी हो रही है। cbse में इतना ख़राब रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। कुछ क्षेत्र ऐसे जैसे कुछ रीजनल की बात करें, जैसे त्रिवेंद्रपुरम हो गया, ठीक है, बेंगलुरु हो गया, यहाँ के टीचर्स ने कॉपी सही चेक की। बाकी अदर स्टेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कॉपी सही नहीं चेक की गई है। तो सवाल ये है कि क्या जो मार्क्स रिवैल्यूएशन है जो अभी स्टार्ट हो गया आज लास्ट डेट, क्या उसको अप्लाई करने में हमारे नंबर बढ़ेंगे? तो जिसका उत्तर जी हाँ, आपके नंबर बढ़ सकते हैं। बहुत से छात्रों के लगातार कमेंट्स आ रहे कि सर क्या हमें तीनों स्टेप करना पड़ेगा? तो जी अगर आपके पहले स्टेप में जी जिसे हम मार्क्स रिवैल्यूएशन कह रहे हैं उसमें अगर आपके नंबर बढ़ते तो आपको दोनों स्टेप नहीं करने होंगे, ठीक है। अगर आप पहले स्टेप में असंतुष्ट होते हैं तो आप अपने मार्कशीट की कॉपी जो है मंगा सकते हैं, आप अपने उत्तर पुस्तक की कॉपी भी मंगा सकते हैं और इसमें आप चेक कर सकते हैं कि आपकी कितनी गलतियां और टीचर ने कैसे कॉपी चेक किया है। उसके बाद भी अगर उसमें नंबर नहीं बढ़ते तो आप दोबारा से जो है दोस्तों री वेरिफिकेशन करवा सकते हैं, जिसके सौ रुपये पर क्वेश्चन आपको चार्ज देने पड़ेंगे। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो नंबर बढ़ने की संभावना पूरी पूरी है। जिन भी छात्रों को पचहत्तर प्रतिशत नंबर चाहिए, चाहे वो जेई के लिए हो, चाहे किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन के लिए करो, तो उनके लिए आखिरी मौका है, आज लास्ट डेट है। उसके बाद आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ना तो सेकंड के लिए कर सकते हैं, ना ही थर्ड के लिए कर सकते हैं। तो अभी आज लास्ट डेट आपके पास आखिरी मौका है, तो अप्लाई कीजिए और डेफिनेटली आपके नंबर बढ़ेंगे और मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, क्योंकि पिछले साल भी हमने ऐसे बहुत से छात्रों के जो है अप्लाई किया था जिनके नंबर बढ़े हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, अगर आपने अच्छा पेपर किया है डेफिनेटली आपके नंबर बढ़ने वाले हैं और आप अपने नंबर से संतुष्ट भी होंगे। दूसरा सवाल था कंपार्टमेंट वाले बच्चों का। कंपार्टमेंट बच्चों लगातार मैसेज आ रहा है कि सर कंपार्टमेंट का पैटर्न क्या रहेगा। ठीक है, तो कंपार्टमेंट का पैटर्न क्या रहेगा, जिस तरह से आपने पहले एग्जाम दिए सेम पैटर्न रहेगा, सेम क्वेश्चन रहेंगे, सेम सिलेबस रहेगा, कोई पैटर्न बदलने वाला नहीं है। बहुत सारे छात्रों का सवाल होता है कि सर कंपार्टमेंट के पेपर बहुत हार्ड आता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो जिस तरीके से आपने cbse के पेपर दिया था ठीक उसी पैटर्न पर आपके सवाल पूछे जाने वाले हैं। ना कोई हार्ड आएगा ना कोई ईजी आएगा, ठीक है, मॉडरेट पेपर आएगा, तो इसे आप आसानी से कर सकते हैं। तो कंपार्टमेंट वाले छात्र बिल्कुल भी ना घबराएं, अपने सिलेबस को कवर करें, ठीक है। और जो भी छात्र जो हैं कंपार्टमेंट या इम्प्रूवमेंट एग्जाम देना चाहते हैं, इसे आप इसका नाम बदल कर सप्लीमेंट्री एग्जाम रख दिया गया है, तो अपने सिलेबस को कवर करें। एग्जाम जो जुलाई के महीने में कभी भी लिया जा सकता है, ठीक है। डेट अभी तो नहीं आई, लेकिन जुलाई के महीने में एग्ज़ाम आपके हो सकते हैं और अगस्त तक आपका रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और एक बार फिर मैं आपको बता देता हूं कि आज लास्ट डेट है और इस लास्ट डेट का आप फ़ायदा उठाइए और अपने नंबर को बढ़ा लीजिए, क्योंकि जो आपकी गलती नहीं है और उसका खामियाजा आपको खुद भुगतना पड़ रहा है, टीचर्स की गलती की वजह से आपके नंबर कट रहे हैं, तो आप अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो में बस इतने दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।